Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत इस इंडिया पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे एक्स रॉ के ऑफिसर एन के सूद साहब, जो कि जबरदस्त नॉलेज रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, जिसमें वो ना सिर्फ बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि pakistan को भी जम के उधेड़ेंगे। तो ये वीडियो काफी मजेदार होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
कंट्री का इंटरेस्ट देखिए, आपको क्या फायदा, हमारा चाइना के साथ स्टैंड ऑफ चल रहा है बॉर्डर पे, लेकिन ट्रेड तो बंद नहीं की ना, हम दोनों के साथ डील कर रहे हैं क्योंकि हमें उनकी जरूरत है, उनको हमारी जरूरत है।
जी। हुँ।
और इसके लिए आपकी को समझ चाहिए, एक सोच चाहिए जो आपके लीडर्स के अंदर नहीं है। और वहां सोचते हैं हम Kashmir उठा देंगे तो Kashmir का इशू उठा देंगे तो हमें यहाँ पे सपोर्ट मिल जाएगी, लोग हमारे साथ खड़े हो जाएंगे। लोग आपके साथ तब खड़े होंगे जब आप उनकी सिचुएशन को समझोगे, उनकी प्रॉब्लम को समझोगे। और ये तो छोटी मोटी बातें चलती रहती हैं। Kashmir आप कभी भी ले लेना, जब आप ताकतवर हो जाओ तो India से छीन लेना Kashmir को। लेकिन आप यहाँ पे शुरू करते हैं अपना टेन्योर और Kashmir की बात करते हैं। अगर आपको पैलेस्टाइन का इतना ही शौक है, इतने दर्द है आपको पैलेस्टाइन का, तो भेजिए अपनी फौज पैलेस्टाइन के सपोर्ट के ऊपर, देखिए क्या होता है, क्या इजराइल हाल करता आपका, क्या अमेरिका हाल करता।
बिल्कुल है। <clears throat> नहीं सर, खैर वो तो अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए Kashmir Kashmir करते हैं। यहाँ पे लोगों को भी समझ आ गई है कि Kashmir अ, का चूरन जो हम लोग कहते हैं कि वो अब बिक नहीं रहा। लेकिन सर जैसे हम लोग अ, देखते हैं कि जो पॉलिटिशियन होते हैं, जो डिफरेंट पार्टीज के होते हैं, वो एक दूसरे को टीवी चैनल्स पे बैठ के बुरा भला कहते हैं, लेकिन बाद में साथ में बैठ के चाय पी रहे होते हैं। इसी तरीके से सर जो हमारे, हम इवन अगर इंडियन टीवी पे भी जाते हैं तो जो अ, दूसरी साइड पे इंडियन पैनलिस्ट होते हैं वो आपस में लड़ रहे होते हैं pakistani पैनलिस्ट से, मगर असल में कई बार ऐसा होता है कि वो बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, मतलब उनके आपस में बात भी हो रही होती है और फ्रेंड्स होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
सर क्या एजेंसीज के बीच में भी ऐसा होता है कि आप रॉ के हैं और कोई आईएसआई का है, लेकिन आप लोग जो है वो वैसे तो एक दूसरे के खिलाफ काम कर रहे हैं मगर वैसे दोस्त हैं? होता है क्या कभी ऐसा?
ये देखिए ऐसा है कि बहुत से लोगों से मिले भी हम जब फॉरेन में रहे, और हमारी कोई पर्सनल दुश्मनी तो है नहीं किसी के साथ, वो अपना काम करते हैं, हम अपना काम करते हैं, लेकिन हम इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करते, एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की जाती।
हम्म। बिल्कुल, होना भी यही चाहिए।
जो हमारी ऊपर के जो हमारे ऊपर के लोग हैं जरूर उनका एक पर्पस होता है अलग, उनको कंट्री के इंटरेस्ट देखने होते हैं, लेकिन हमें किसी इंडिविजुअल से दुश्मनी तो नहीं है।
हम्म।
अब देखिए जब यहाँ पे पुलवामा हुआ तो पीएम मोदी ने बालाकोट किया। बालाकोट के टाइम में पीएम मोदी ने इंस्ट्रक्शंस दी अपनी एयरफोर्स को कि आप अटैक ऐसी जगह करना जहाँ कोई सिविलियन ना मरे, ना pakistan की आर्मी का लोग मरे। और इसीलिए ऐसी जगह चुनी गई बालाकोट जो आइसोलेटेड जगह पे था, जहां कोई सिविलियन नहीं था। तो पीएम मोदी तो की दुश्मनी pakistan से नहीं है या पाकिस्तानियों से नहीं है, <coughs> उनके मिलिटेंट ग्रुप से है जिन्होंने यहाँ पे अटैक किया। और इस तरीके से अब देखिए यहाँ पे हमारा एक डिस्प्यूट चल रहा है मालदीव के साथ, और पीएम मोदी ने कहा हमने उनको पानी भेजा 2004 के अंदर, हमने उनको दवाई भेजी जब यहाँ पे कोविड था, हमने जब वहां पे कू हुआ सबने मना कर दिया तो India ने अपनी फोर्सेस भेजी, लेकिन पीएम मोदी ने कहा डिस्प्यूट है तो है, हम अपना इंतजाम करेंगे, हमारे पास मालदीव नहीं तो लक्षद्वीप है। लेकिन साथ में उन्होंने ये कह दिया कि अगर वहां कोई आपदा आएगी, जैसे कोई सी के अंदर इशू हो जाए, तो हमारी नेवी तैयार होगी उनको हेल्प करने के लिए। तो ये बड़ी सोच की बात है, मतलब इंडिविजुअल से हमारे को दोस्ती नहीं।
मगर बिल्कुल, लेकिन सर अ, जब कभी किसी किस्म का अटैक होता है, चाहे वो भारत के अंदर हो जिसमें pakistan के ऊपर इल्जाम आता है या किसी के ऊपर भी, और इसी तरीके से जब pakistan में कुछ होता है तो आपको लगता है कहीं ना कहीं हमारे इंटेलिजेंस फेलियर भी होता है उसमें कि हम पता ही नहीं लगा सके कि ऐसा कुछ होने वाला है, या आपको लगता है ऐसा हो जाता है कभी?
हाँ देखिए, इंटेलिजेंस फेलियर तो होते ही है, और देखा, देखा जाए तो जो इंटेलिजेंस, जैसे India के अंदर जो इंटेलिजेंस स्ट्रांग होती है, जब लीडरशिप स्ट्रांग होती है तो इंटेलिजेंस भी स्ट्रांग होती है। pakistan के अंदर इंटेलिजेंस का अलग रोल है, वो उनकी लीडरशिप पे डिपेंड नहीं करती, वो अपना इंडिपेंडेंट काम करती हैं, वो अपने पीएम से कोई अप्रूवल नहीं लेते। जब पीएम मोदी pakistan के अंदर गए थे 2016 में, तो उसके बाद पठानकोट अटैक हुआ था, और 1999 में जब अटल बिहारी वाजपेयी गए थे तो उसके बाद कारगिल हुआ था। और आपके प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को पता भी नहीं था कि वहां पे एक अटैक हो रहा है, कि आर्मी का वहां पे रोल था।
हम्म।
India की आर्मी या India की एजेंसी अपनी गवर्नमेंट के कंट्रोल में है, लेकिन pakistan के अंदर मुझे नहीं लगता कि ऐसी सिचुएशन है कि ये वो चीज है।
मगर सर वो इंटेलिजेंस फेलियर नहीं था आप लोगों का, आपको कारगिल का पता ही नहीं लगा, आपको बाकी अटैक्स का आप लोगों को देर में पता लगा, मतलब कहीं ना कहीं तो इंटेलिजेंस फेलियर आया ना इसमें।
इंटेलिजेंस फेलियर भी हो सकता है, कुछ दूसरे इश्यूज भी हो सकते हैं। खैर मैं ये तो नहीं कहूंगा इंटेलिजेंस फेलियर है, कई बार ऐसा होता है कि आप इंफॉर्मेशन देते हैं और कुछ लोग उसके ऊपर एक्शन नहीं लेते। सिचुएशन वो वाली थी और वो डिपेंड करता है गवर्नमेंट के ऊपर। आज अगर कोई इश्यू होता है तो हमारी गवर्नमेंट और हमारी एजेंसीज एकदम एक्शन में आ जाती हैं, और मेरे हिसाब से वो इंटेलिजेंस फेलियर नहीं था, वहां पे कोई और इश्यूज थे, और ये हो ही नहीं सकता कि pakistan की आर्मी इतनी स्ट्रेंथ पे मूव करे और हमें पता ना चले। आज देखिए कहाँ फेलियर हो रहा है, कितने फेलियर हो गए, क्योंकि हम आज होशियार हैं, तैयार हैं, और गवर्नमेंट हमारी होशियार है, क्योंकि पीएम मोदी किसी को सोने नहीं देते, ना उनके मिनिस्टर्स, मिनिस्टर सो पाते हैं, ना उनके एजेंसी के लोग सो पाते हैं, ना उनकी आर्मी के लोग सो पाते हैं। आप 4 बजे उठ जाते हैं सुबह, और फिर आप किसी ना किसी को घंटियां मारते होंगे, कुछ कहते होंगे।
क्योंकि आपका एरिया बहुत है। जब पीएम मोदी गुजरात के चीफ मिनिस्टर बने थे तो किसी को पता नहीं था, लेकिन जब वहां से चीफ मिनिस्टर हटे गुजरात के तो देखा वहां पे कितनी चेंजेस हो गई। जहां पे खारा पानी था जमीन के नीचे, वहां पे मीठा पानी आ गया। ये वो आदमी है जो दिन रात काम करता है और कहाँ कहाँ से सोचता है, मैं कह नहीं सकता, मैं समझ नहीं सकता। और इसी जब ये फॉरेन विजिट गए थे, मैंने इनके ऊपर किताब लिखी थी, इनके विजिट्स को कवर किया था सिर्फ, और उसके अंदर क्या क्या एग्रीमेंट किए उसको कवर किया, तो मुझे पता चला कि कितने विजन वाला आदमी है जिसने कभी सेंटर में काम नहीं किया, पीएम तो छोड़िए कोई मिनिस्टर भी नहीं सेंटर के अंदर, और तब भी इनको सब चीजों की अंडरस्टैंडिंग थी। कोई ऐसा इशू नहीं है जिसके ऊपर पीएम मोदी की अंडरस्टैंडिंग ना हो या उनको पता ना हो। एक आप सोचिए, सुपर कंप्यूटर है पीएम मोदी और सुपर पावर है पीएम मोदी के अंदर।
बिल्कुल। सर आप एकदम ठीक कह रहे हैं, क्योंकि अब तो pakistan में भी पीएम मोदी के बहुत फैन हो गए। पहले जरूर ये था कि लोग उनके बारे में नेगेटिव सोचा करते थे गुजरात वगैरह के टाइम पे, लेकिन अब तो pakistan में भी लोग यही कहते हैं कि हमें भी जो है वो पीएम मोदी जैसे ही कोई लीडर चाहिए। लेकिन सर लास्ट में बस मैं यही पूछना चाहूंगी कि क्योंकि नवाज शरीफ की फैमिली के साथ अच्छे टर्म्स रहे हैं पीएम मोदी के, शहबाज शरीफ साहब आए हैं, कहीं पे हल्की सी भी सही लेकिन कोई होप है कि बातचीत होगी?
देखिए, पीएम मोदी ने इनको अभी मुबारकबाद दी है, लेकिन मैं नहीं समझता कि पीएम मोदी इनके साथ बातचीत करेंगे या यहाँ कोई सोल्यूशन निकलेगा। क्योंकि आपको लगता है क्या शहबाज शरीफ को इंडिपेंडेंट डिसीजन ले सकते हैं? जिस आदमी ने पावर में आते आते पहली बात कह दी Kashmir की, तो क्या वो आदमी कोई डिसीजन ले पाएगा? किसको खुश करने के लिए बात की है? अगर आपने अपनी पब्लिक को खुश करना है तो आप करिए। जब पीएम मोदी pakistan से विजिट करके आए थे तो यहाँ पे पठानकोट पे अटैक हुआ था, पीएम मोदी ने रिटेलिएट नहीं किया, बल्कि pakistan को फोन किया कि अपने लोगों को भेजो, देखो कि इन्होंने क्या किया, एक्शन लो। जब आए, देखा, कोई एक्शन नहीं लिया, पीएम मोदी चुप हो गए। जब उरी अटैक किया तो पीएम मोदी ने सर्जिकल स्ट्राइक कर दी pakistan के अंदर, 2016 की बात है। और जब पुलवामा हुआ तो बालाकोट कर दिया, लेकिन उसके आगे नहीं बढ़े। तो मुझे नहीं लगता कि India और pakistan के रिलेशन कभी भी इंप्रूव हो पाएंगे। अगर इंप्रूव होना है तो वहां पे सिलेक्टेड नहीं, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए, और वो प्राइम मिनिस्टर जो इंडिपेंडेंट डिसीजन ले सके। India के अंदर पीएम मोदी डिसीजन लेते हैं क्योंकि वो पावरफुल है, उनकी पार्टी पूरे कंट्रोल में है India के अंदर, इसीलिए डिसीजन ले पाते हैं और इसीलिए वो एक्शन भी कर पाते हैं। लेकिन pakistan के अंदर वो हाल नहीं है।
बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन सर जाते जाते मैं ये जरूर कहूंगी कि pakistan की जो पब्लिक है, जो आम पब्लिक है, वो हरगिज Kashmir Kashmir नहीं कर रही और ना ही उसे कोई इंटरेस्ट है। वो अपने जो यूटिलिटी बिल्स और बाकी चीजों में उलझी हुई है। ये जो Kashmir Kashmir का राग अलापते हैं ये और ही लोग हैं, और आपको मालूम है मैं किसकी तरफ इशारा कर रही हूँ।
हाँ, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए दूसरी बात क्या है, हर एक आदमी को क्या चाहिए, वो अपनी फैमिली के बारे में सोचता है। जो नॉर्मल आदमी है वो अपनी फैमिली के बारे में, अपनी वाइफ के बारे में, अपने बच्चों के बारे में, उसके बारे में सोचता है कैसे हम घर चलाएंगे, कैसे बच्चों को पढ़ाएंगे। लेकिन जब आपकी गवर्नमेंट ये काम ना करे तो क्या करे, मजबूर है वो लोग, कोई काम तो कर नहीं सकते। आप अपनी कंट्री के अंदर कोई फैक्ट्रियां तो चला नहीं सकते, फैक्ट्रियां तो जब गवर्नमेंट काम करेगी उसी पे चलाएंगे। आपका पार्लियामेंट लोन पे चल रहा है, आप पूरे डूबे हुए डूबे हुए हैं इस टाइम पे लोन के अंदर, और फिर आप कहते हैं कि हम Kashmir ले लेंगे।
हम्म।
तो जब अपनी पॉलिसी चेंज करेंगे, अपनी सोच चेंज करेंगे, तभी रिलेशन अच्छे हो पाएंगे। और रिलेशन अच्छे हो पाएंगे अगर pakistan India के साथ ट्रेड करता है तो बेनिफिट pakistan को है। वहां पे भी बीस रुपए किलो टमाटर मिलेंगे, वहां पे भी चावल और प्याज सस्ते मिलेंगे। लेकिन जब नहीं करेगा तो पीएम मोदी ने जब जैसे कहा था उरी अटैक के बाद blood and water can not flow together, अभी रवि रिवर का पानी रोक दिया India ने, वो एक्चुअली India की रिवर थी जो pakistan के अंदर जा रहा था, और बाकियों का भी रुकेगा। India अपने हिस्से का पानी लेगा और pakistan को नुकसान पहुंचेगा।
बिल्कुल ऐसे ही सर, मैं तो खुद ये कहती हूँ कि हम पड़ोसी से Kashmir तो ले नहीं सकते, टमाटर ही ले लेते हैं। बहुत शुक्रिया कि आज आपने ज्वाइन किया। Thank you so much sir.
<laughs> Thank you very much.
Thank you.
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और एनके सूद साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे सूद साहब ने ना सिर्फ pakistan को जम के उधेड़ा बल्कि pakistan को आईना भी दिखाया और पाकिस्तानियों को उनकी औकात भी समझा दी। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। और जाते जाते Arzoo kazmi जी ने बिल्कुल सही बात कही कि भारत से तो वो Kashmir ले नहीं सकते, कम से कम pakistan भारत से टमाटर ही ले ले। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।